रिडंडेंसी, बैकअप, राइट, या फिर हाई अवेलेबिलिटी, इस तरह के टर्म्स जो हैं हमने काफी सारे IT industry के अंदर सुने होंगे। और आज का वीडियो भी कुछ ऐसा ही है। यहाँ पे हम क्योंकि सर्वर टेक्नोलॉजी के साथ में काम कर रहे हैं तो ऐसे में मैं आपको बताने वाला हूं कि यहां पर जो रिडंडेंसी की बात करें यानी कि बैकअप सर्वर की बात करें तो इसको हम कहते हैं ADC या फिर एडिशनल डोमेन कंट्रोलर। अब ये एडिशनल डोमेन कंट्रोलर कैसे कॉन्फ़िगर किया जाता है और कैसे ये जो है आपके दूसरे सर्वर का जो है डुप्लीकेट बनता है, रिडंडेंट बनता है, या फिर जो है उसका बैकअप कैसे ये बनता है, और ये पूरा डिटेल में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप कॉन्फ़िगर करके और पूरा प्रैक्टिकल उसको दिखाने वाला हूं। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं, पूरा स्टेप बाय स्टेप सीखना चाहते हैं कि किस तरीके से आपका रिडंडेंसी, बैकअप या ADC सर्वर जो है वो कॉन्फ़िगर किया जाता है, वीडियो का अंत तक जरूर देखिएगा। गाइस, मेरा नाम है मंजीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Tech Guru Manjit. और आगे बढ़ने से पहले गाइस मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये पूरी सीरीज जो हमारी एमसीएसए की चल रही है पसंद आ रही है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए अभी प्रैक्टिकल करने के लिए मैं लेके चलता हूं आपको कंप्यूटर स्क्रीन पे। चलिए गाइस, हम आगे कंप्यूटर स्क्रीन पे और देखते हैं सबसे पहले कि आपका ADC बनाने के लिए आपके पास में क्या रिक्वायरमेंट्स होती हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें तो ये आपका सर्वर नंबर वन है जो कि पिछले वीडियो में हमने जिसको पीडीसी बनाया था। अगर मैं आपको लोकल सर्वर पे लेकर जाकर दिखाऊं तो you can see इसका नाम है tgm.com और इसको हमने आईपी एड्रेस दिया था 50.1। अभी इस पे क्लिक करते हैं और प्रॉपर्टीज पे चलते हैं यहां पर, तो you can see यहां पर सबसे पहले क्या करना होता है ADC के लिए, जो भी आप ADC का सर्वर बना रहे हो उसका आईपी एड्रेस यहां पे अल्टरनेट डीएनएस में डालोगे, ठीक है, ये आपको डालना मैंडेटरी है। दूसरा जो आपका ADC सर्वर बनाना है, you can see इसके अंदर अभी तक हमने कुछ भी नहीं किया है, तो इसके लिए हमें क्या करना है, इसके अंदर जो इसका एनआईसी कार्ड है उसके अंदर हमने 50.2 आईपी एड्रेस दिया और यहां पर आपका जो प्राइमरी डोमेन कंट्रोलर है पीडीसी उसका आईपी एड्रेस हमने यहाँ पे दिया। क्या गेटवे आप रिमूव कर सकते हैं, गेटवे की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, बट you can see दोनों का जो डीएनएस है वो आपको क्रॉस करना मैंडेटरी है, ठीक है। इसके बाद आपको ये चेक करना है कि दोनों के बीच में रीचेबिलिटी है कि नहीं, तो you can see अब जो ADC यानी कि 50.2 है उससे हमने 50.1 को पिंग करा तो हमें रिप्लाई मिल रहा है। अगेन अब यहां पर हम क्या करेंगे, ऐड रोल एंड फीचर्स पे जाएंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, वही दोनों ऐड आपके डोमेन सर्विसेज प्लस डीएनएस, ये दोनों को हम यहां पर भी टिक करेंगे। Next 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 next, restart automatically if required, yes पे क्लिक करके एंड इंस्टॉल पे क्लिक कर देते हैं। यानी कि जो फीचर्स हमने पीडीसी बनाते वक्त डाले थे वही सारे फीचर्स हमें यहां पर भी डालने मैंडेटरी हैं, बिकॉज अल्टीमेटली ये भी इक्विवेलेंट सर्वर बन रहा है। जो चीजें आपकी वहां हैं वही सेम सारी चीजें हमें यहां पर भी देखने को मिलनी चाहिए। जब तक ये आपका फीचर इंस्टॉल हो रहा है, so what I will do is आपको टेस्ट कराने के लिए कि आपका ADC बना, तो हम चलते हैं प्राइमरी डोमेन कंट्रोलर के अंदर, पीडीसी के अंदर, और यहाँ पे आके यूजर एंड कंप्यूटर्स पे चलते हैं और यूजर एंड कंप्यूटर्स में आके हम इसको एक्सपैंड करते हैं, यूजर्स में चलते हैं। तो यूजर्स में जाके एक यूजर क्रिएट कर लेते हैं सो दैट कि यही सेम यूजर आपको नए वाला जो कंप्यूटर हम बनाएंगे, सर्वर बनाएंगे ADC, उसके अंदर भी देखने को मिलना चाहिए। तो मैं यहाँ पे बना देता हूँ से फॉर एग्जाम्पल U1 के नाम से, और इसको भी बनाते हैं U1, एंड उसके बाद जो है हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और जो भी आपको पासवर्ड डालना है वो पासवर्ड आप डाल दें और पासवर्ड नेवर एक्सपायर पे क्लिक कर देते हैं और हमने पीडीसी के अंदर एक यूजर क्रिएट कर दिया U1 के नाम से। अब ये कहां पे क्रिएट करा तो आपको मैं दिखा दूं, यहां पे यू कैन सी 50.1 में क्रिएट करा और हमारे पास में अभी तक ये फीचर जो है सेकंड जो सर्वर है उसके अंदर तो ये फीचर भी अभी आपके सामने इंस्टॉल हो रहा है, तो विच मीन्स अभी इसके अंदर तो यूजर पहले से क्रिएट करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। अगर मैं आपको टूल्स पे दिखाऊं तो यू कैन सी यहाँ पे वो ऑप्शन ही नहीं है, active directory, user and computers वगैरह के जो ऑप्शंस हैं अब आपको देखने को मिले, बिकॉज अब आपका ये जो फीचर है वो इंस्टॉल कर रहा है, राइट। तो ये आपका जो है अभी इंस्टॉलेशन अभी हो रहा है आपके सामने। तो चलिए अभी थोड़ा सा वेट करते हैं और इसको जो है कंप्लीट होने देते हैं, और जैसे ही कंप्लीट होंगे उसके बाद हमने इस सर्वर को प्रमोट करना है एज पीडीसी, यानी कि आपका सॉरी ADC, यानी कि additional domain controller. Additional domain controller यानी कि जो आपका प्राइमरी है उसी का ये आपका बन जाता है रिडंडेंसी बैकअप सर्वर। तो अभी हमने यहां पे कर दिया, तो यू कैन सी यहां पर आपके पास में सेम एक एक्सक्लेमेशन मार्क आ गया, इस पे हमने क्लिक करना है और यहां पे हमने यहां पे क्लिक करना है promote this server to a domain controller, इस पे हमने क्लिक करना है। तो अभी हमारा ये जो सर्वर है वो डोमेन में नहीं है, राइट। तो डोमेन में नहीं है तो हमें इसको डोमेन में भी डालना पड़ेगा। तो यहां पर आप यू कैन सी हमें क्या करना है, add a domain controller to an existing domain, यानी कि आपके पास ऑलरेडी डोमेन भी है, फॉरेस्ट भी है, सब कुछ आपके पास है। अब उसके अंदर आप इसको ऐड करना चाहते हो या फिर एक नया डोमेन क्रिएट करना चाहते हो। नहीं, हम कोई नया डोमेन क्रिएट नहीं करना चाहते, जो पहले हमारे पास डोमेन है उसी के अंदर इस कंप्यूटर को ऐड करना चाहते हैं। तो पहला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे, यहां पर हम उस डोमेन का नाम डालेंगे विच इज tgm.com।
एंड उसके बाद सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे। तो यहां पर आपने क्या करना है, जो प्राइमरी सर्वर है उसका आपने यहां पर पूरा डिटेल लिखना है, एडमिनिस्ट्रेटर एट द रेट और उसके बाद में आपका T G M dot com, ये लिखना जरूरी है। तो यू कैन सी डोमेन के अंदर अगर आप सिर्फ एडमिनिस्ट्रेटर लिखोगे तो इसके पास में लोकल भी एडमिनिस्ट्रेटर अवेलेबल है, तो ये उसको फैच करेगा। हमें पुराने वाले को करना है, जो पीडीसी है उसका करना है। तो उसका जो भी आपने पासवर्ड डाला है तो वही पासवर्ड आपने यहां पर डाल के इसको ओके करना है। तो लेट्स सी, तो you can see retrieving the domain, अब आपका T G M dot com हमें मिल गया। ओके करते हैं यहाँ पे एंड उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं और जैसे ही आपका प्रोसेस कंप्लीट होगा फिर आगे बढ़ेंगे। यू कैन सी DSRM का पासवर्ड मांग रहा है, तो DSRM का पासवर्ड भी आपने एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड रखना है। और यहां पर रिकमेंडेशन यही है आप लोगों के लिए कि आप यहां पर सेम पासवर्ड जो DSRM का आपने पीडीसी के लिए डाला था वही पासवर्ड आप यहां पर भी एंटर करें। तो मैं यहां पे मेरा पासवर्ड एंटर कर देता हूं और उसके बाद मैं कंफर्म पासवर्ड डाल देता हूं एंड नेक्स्ट पे क्लिक करता हूं। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करता हूं। अब यहां पर दो ऑप्शंस होते हैं, एक आपका इंस्टॉल फ्रॉम मीडिया और दूसरा होता है फ्रॉम एनी। तो हम यहाँ पे जो प्राइमरी डोमेन है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। किसका रिप्लिकेट करना है, है ना, किसका आपने इसकी कॉपी बनानी है, तो उसको हमने यहाँ पे लिख दिया। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। वापस यू कैन सी यहाँ पे प्री रिक्विजिट चेक होने लग गया। अगर सब कुछ ओके है तो हमें ग्रीन टिक मिल जाएगा, अगर ओके नहीं है तो हमें यहाँ पे एरर आएगा। तो अभी ये वेरीफाइंग द प्री रिक्विजिट जैसे ही कंप्लीट होगा उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। तो यू कैन सी यहां पर आपके सामने ग्रीन टिक लग के आ गया, सब कुछ ओके है। इंस्टॉल पे क्लिक कर देते हैं और अभी ये थोड़ा सा टाइम लेगा इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने में, तब तक आप इसको फास्ट फॉरवर्ड मोड में देख सकते हैं। So now you can see आपका ये भी रेडी हो गया। क्लोज पे क्लिक कर देते हैं और ये आपका एक बार रीस्टार्ट होगा और जैसे ही रीस्टार्ट कंप्लीट होता है उसके बाद मैं आपको इसमें यूजर एंड कंप्यूटर्स के अंदर ले जाके दिखाऊंगा। तो जो यूजर हमने पीडीसी के अंदर क्रिएट करा है वही सेम यूजर हमें यहाँ पे ADC के अंदर भी देखने को मिलेगा। तो जब तक ये रीस्टार्ट हो रहा है तब तक आप जो है फास्ट फॉरवर्ड मोड में इसको देख सकते हैं।
So now you can see हमारा जो ADC है वो बन के रेडी है। तो चलिए इसमें लॉगिन कर लेते हैं और यहाँ पे लॉगिन करने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि आपका जो यूजर पीडीसी के अंदर बना हुआ था वो सेम यूजर हमें यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। तो let me log in again, just a minute. तो आपकी प्रोफाइल क्रिएट हो रही है सर्वर की। तो एक बार जो है इसका सर्वर मैनेजर आप ओपन हो जाए फिर मैं आपको दिखाता हूं कि ये आपका सर्वर जो है वो अब ADC बन चुका है, बिकॉज इसके अंदर जो भी आप पीडीसी में आपके पास में ऑप्शंस अवेलेबल होंगे वो सभी इसके अंदर भी आपको विजिबल होंगे। चलते हैं टूल्स एंड उसके बाद यूजर एंड कंप्यूटर सेक्शन पे, एंड यहां पर चल के हम चलते हैं यूजर पे और सबसे नीचे साइड पे यू कैन सी आपको एक यूजर देखने को मिल रहा है विच इज यू वन. ये जो यूजर है वो हमने पीडीसी में बनाया था, ADC में नहीं। तो ADC में ये ऑटोमेटिकली आया। अब जो भी आप वहां पे क्रिएट करोगे वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे रिप्लिकेट होता रहेगा और ये हमारा ADC बिल्कुल रेडी है।